El Nino, El Nino को डिस्कस करने से पहले हम जरा नॉर्मल कंडीशंस को देख लेते हैं। नॉर्मल डेज में अगर देखें तो ये हमारी इंडिया हो गई। इंडिया के जस्ट नीचे यहाँ पर एक आइलैंड है जिसका नाम है मैस्करीन आइलैंड। इसके अलावा ये आपका ऑस्ट्रेलिया हो गया और ऑस्ट्रेलिया के साथ ही साथ में ये हो गया आपका साउथ अमेरिका। तो नॉर्मल डेज में अगर बात किया जाए तो यहाँ पर ट्रेड विंड्स चलती रहती हैं। तो ये आपकी जो ट्रेड विंड्स होती हैं वो 30 डिग्री टू 0 डिग्री में कुछ इस तरीके से चल रही होती हैं। ये इस तरीके से यहाँ पर ट्रेड विंड्स चल रही हैं। ट्रेड विंड्स के अलावा यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ, these are trade winds. In trade winds के अलावा अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर काउंटर इक्वेटोरियल करंट भी चल रही होती है। तो ये हो गई आपकी काउंटर इक्वेटोरियल करंट। तो this is counter equatorial current, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ। अब नॉर्मल कंडीशंस में ऐसा होता है कि चूंकि इस ट्रेड विंड के कारण से अल्टीमेटली इस ट्रेड विंड के कारण से जो भी यहाँ पर पानी होता है, जो भी यहाँ का पानी होगा, ये ड्रिफ्ट करना शुरू कर देता है टुवर्ड्स ऑस्ट्रेलिया। ये पानी ड्रिफ्ट करना शुरू कर देता है टुवर्ड्स ऑस्ट्रेलिया। और सीधी सी बात है क्योंकि यहाँ पर ट्रेड विंड्स इसको एक फ्रिक्शनल, एक फ्रिक्शनल फोर्स प्रोवाइड कर रहे हैं जिसके थ्रू अल्टीमेटली पानी इस साइड में आते आ रहा है। अब पानी आते आता है तो इस साइड से, इस साइड का मतलब जो हमारा साउथ अफ्रीकन साइड है, इस साउथ अफ्रीकन साइड से अपवेलिंग होती है, जो आपकी पेरुवियन करंट भी जिसको आप बोल सकते हैं। तो इस साइड में चूंकि पानी यहाँ पर निकल गया है और ये आपका वार्म वाटर इस साइड में आ गया है, तो ये हमारा आ गया वार्म वाटर। और यहाँ पर अपवेलिंग के कारण से यहाँ पर आ गई है कोल्ड वाटर। अब चूंकि यहाँ पर अपवेलिंग हो रही है तो अपवेलिंग के कारण से यहाँ पर जो मछलियाँ हैं यानी जो फिशेस वगैरह हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा आ जाएंगी। अब यहाँ पर अगर कंडीशन समझ में आ गई है तो एक बात समझ में आ गई होगी कि यहाँ पर चूंकि कोल्ड वाटर है, इसका मतलब है कि जो पेरुवियन करंट है ये आपका हाई प्रेशर पर बन करके रखा रहा होगा। दूसरी तरफ यहाँ पर है वार्म वाटर। वार्म वाटर का मतलब है कि ये अपना लो प्रेशर पर बना हुआ है। और चूंकि हम लोग बातें कर रहे हैं summer season, summer season in North America, तो यहाँ पर मई जून के अराउंड अराउंड में अगर बात किया जाए तो इंडिया में भी लो प्रेशर यहाँ पर बना हुआ है। सिंपल कारण है उसके पीछे, क्योंकि यहाँ पर जो सनशाइन है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के थ्रू होकर के गुजरती है, तो ये लो प्रेशर बना हुआ है। वही अगर मस्करीन के बारे में बात करें तो मस्करीन यहाँ पर हाई प्रेशर यहाँ पर बना होता है मस्करीन के पास में। अब हमारे पास में जितने भी प्रेशर बेल्ट चाहिए होते थे वो हम लोगों ने देख लिए हैं। ध्यान रखना था बस आपको counter equatorial current and trade winds. अब देखिए यहाँ पर जो लो प्रेशर है, low pressure over Australia, low pressure होने के कारण से ये अब यहाँ पर हवाएं जो होंगी वो ऊपर उठनी शुरू हो जाएंगी। जैसे जैसे हवा ऊपर उठनी और शुरू होगी यहाँ पर क्लाउड फॉर्मेशन होना शुरू होगा और क्लाउड फॉर्मेशन के कारण से अल्टीमेटली ऑस्ट्रेलिया के पास में अच्छी खासी रेनफॉल हमें यहाँ पर देखने को मिलेगी। अब जैसे ही ऊपर में जाएगा, ऊपर में जाने के बाद में ये ठंडा हो जाएगा, यानी यहाँ पर भी अब हाई प्रेशर बन चुका है। हाई प्रेशर के बाद में अब ये जो एयर है वो ड्रिफ्ट करना शुरू कर देगी साउथ अमेरिकन साइड में, और ड्रिफ्ट करके जो हाई प्रेशर बना हुआ है यहाँ पर सबसाइड करना शुरू कर देगी और यहाँ पर क्लियर स्काई बनाएगी। This is clear sky यहाँ पर बनाएगी, यानी कि बारिश वगैरह नहीं होने वाली है और ये जो पेरू का एरिया है ये एक डेजर्ट एरिया होने वाला है। अटाकामा डेजर्ट वगैरह आप लोगों ने देखा होगा, यहाँ साउथ अमेरिका पे देखने को मिल जाती है। और इस तरीके से ये हमारी एक साइकिल कंप्लीट होती है जो ऑस्ट्रेलिया से हवा ऊपर उठती है, फिर इसके बाद से हॉरिजॉन्टली मूव करती है और हाई प्रेशर पेरुवियन करंट के ऊपर में गिर जाती है। इस साइकिल को हम लोग बोलते हैं this is walker cycle. ये वॉकर साइकिल है यहाँ पर। अब इसके अलावा एक दूसरी जो इसकी पार्ट है high pressure over this Australia, इसकी एक जो हवा है इसकी एक पार्ट चली जाती है मस्करीन के पास में, चूंकि ये भी हाई प्रेशर पे बना हुआ है। और इस तरीके से यहाँ पर भी ये साइकिल अपनी कंप्लीट हो जाती है। तो ये भी हमारी साइकिल कंप्लीट हो गई, ये भी हमारी साइकिल कंप्लीट हो गई। हाई प्रेशर के बाद अल्टीमेटली इंडिया के साइड में ये लो प्रेशर की ओर में यहाँ पर अट्रैक्ट हो जाती है हवा, और चूंकि अट्रैक्ट होती है तो इस कारण से अल्टीमेटली यहाँ पर इंडिया में बारिश होनी शुरू हो जाती है, बारिश होती है। अब इस बारिश के लिए क्या क्या फोर्सेज रिस्पॉन्सिबल हुए, एक तो हम लोगों ने देख लिया कि जो ट्रेड विंड्स हैं, ये ट्रेड विंड्स ये ट्रेड विंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं to make the pressure low और हाई। ठीक, अब एक दूसरी चीज़, इंडिया में अगर लो प्रेशर बना हुआ है जो कि बना रहेगा, सीधी सी बात है, और अगर मान लेते हैं कि ऑस्ट्रेलिया में, यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में लो प्रेशर बना हुआ है, तो this is a good sign, ये गुड साइन है कि मानसून आपकी काफ़ी अच्छी होने वाली है। यह हमारी नॉर्मल कंडीशन होती है। क्लियर। अब जरा हम लोग आते हैं अपने El Nino वाली कंडीशन में। जब हम El Nino कंडीशन में आते हैं तो यहां पर again this is our India, ये हमारा इंडिया हो गया। ठीक, यहां पर हमारी मैस्करीन आइलैंड हो गई जिसको मैं एम से लिख दे रहा हूं। यहां पर ये ऑस्ट्रेलिया का पार्ट हो गया, this is Australia, और यहां पर मान लेते हैं ये हमारा साउथ अमेरिका हो गया, इस तरीके से पेरुवियन वाला साइड हो गया। ठीक है, नॉर्मल कंडीशन में क्या हो रहा था? नॉर्मल कंडीशन में ये हमारा लो प्रेशर बना हुआ था। क्यों लो प्रेशर बना हुआ था? क्योंकि जो ट्रेड विंड्स थी वो हवाओं को इस तरीके से चला रही थी और ट्रेड विंड स्ट्रांग होने के कारण से सारा का सारा जो पानी था वो इस साइड में मूव कर रहा था, इस साइड में शिफ्ट कर रहा था। हालांकि इसको रिपल्जन देने के लिए काउंटर इक्वेटोरियल करंट है जो इसको रिपल्स करेगी, यानी कि काउंटर इक्वेटोरियल करंट एक निगेटिव फोर्स के तरीके से काम कर रही है, जबकि जो यहाँ पर ट्रेड विंड्स हैं ये पॉजिटिव फोर्स के तरीके से काम कर रही है इस पानी को साउथ अमेरिका से ऑस्ट्रेलिया तक के लाने के लिए। किसी कारण से ये जो ट्रेड विंड है अगर ये वीक पड़ना शुरू कर दी, यानी कमजोर पड़ रही है, एक तरफ ये कमजोर पड़ रही है, दूसरा ये जो काउंटर इक्वेटोरियल करंट है वो अब इस पानी को जो साउथ अमेरिका से ऑस्ट्रेलिया के साइड आ रही थी उसको रिपेल भी कर रही है। तो अब ये जो पानी के आने की जो फ्रीक्वेंसी थी, यानी कि ये जो वाटर आ रहा था साउथ अमेरिका से ऑस्ट्रेलिया के साइड में, अब ये आना या तो कम कर देगा, वीक हो जाएगा, या फिर एकदम से खत्म हो जाएगा। तो या तो यह स्लो डाउन हो रही है या फिर ये पूरी तरीके से वैनिश हो जा रही है। तो अब अगर वैनिश हो जाएगी, इसका मतलब जो पानी जहां पर है, ये पानी अगर यहां पर है तो यहीं पर रहेगा। तो जो अपवेलिंग की कंडीशंस हो रही थी, अब वो अपवेलिंग की कंडीशन भी कमजोर पड़ जाएगी, यानी अपवेलिंग भी यहां पर या तो नहीं होगा या फिर काफी कमजोर हो जाएगा। इसका मतलब एक और चीज है यहां पर कि जो यहां पर हाई प्रेशर बन रही थी because of this upwelling, अब वो हाई प्रेशर ना बन करके यहां पर बनना शुरू हो जाएगा लो प्रेशर, ये लो प्रेशर बनना शुरू हो जाएगा। दूसरी चीज, जो ऑस्ट्रेलिया में लो प्रेशर बना हुआ था because of this water, अब यहां पर ये हाई प्रेशर बन जाएगा क्योंकि पानी आया ही नहीं, पानी आया ही नहीं तो ये हाई प्रेशर बनना शुरू हो जाएगा। तो एक्चुअल में जो साइकिल पहले लो प्रेशर से उठ करके यहां पर इस हाई प्रेशर पर गिर रही थी, अब वो पलट जाएगी। अब यहां पर लो प्रेशर वाली जो यहां पर हवा है, यानी कि लो प्रेशर वाली जो चीज है, मैं इसको इरेज करके बता दे रहा हूं। अब ये जो लो प्रेशर है, इन रियलिटी ये लो प्रेशर उठना शुरू हो जाएगा पेरुवियन साइड से, पेरुवियन साइड से उठना शुरू हो जाएगा और यहां पर ये क्लाउड फॉर्मेशन करेगा और यहां पर बारिश होनी शुरू हो जाएगी। और ये लो प्रेशर अल्टीमेटली इस हाई प्रेशर की ओर में गिरना शुरू हो जाएगा। और इस तरीके से जो वॉकर साइकिल पहले थी वो अब अल्टर कर जाएगी। तो अब यहां पर alter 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 of Walker cycle, या फिर कह सकते हैं कि जो वॉकर साइकिल है उसका पूरी तरीके से अपोजिट नेचर देखने को मिलेगा। तो जब अपोजिट नेचर देखने को मिलेगा, जिसके कारण से यहां पर यह हाई प्रेशर, ये लो प्रेशर, ये देखिए हाई प्रेशर लो प्रेशर ये तो बना रहेगा, this is independent from this water, ये इंडिपेंडेंट है फ्रॉम this water. तो अब जो हवा यहां से पहले इधर के साइड में आ रही थी ये कटआउट हो गई। जब कटआउट हो गई तो यहां से जो हवा यहां की ओर में जा रही थी, यानी इंडिया साइड में जा रही थी, ये भी अब कटआउट हो जाएगी। यानी कि अब यहां पर जो विंड पहले आ रही थी, अब वो विंड यहां पर कमजोर पड़नी शुरू हो जाएगी, कमजोर हो जाएगी, या फिर हो सकता है कि बहुत बहुत ज्यादा ही स्लो डाउन देखने को मिलेगा, जिसका इंपैक्ट ये देखने को मिलेगा कि यहां पर जो मानसून पहले काफी स्ट्रांग हो रहा था, या तो वो बहुत वीक पड़ जाएगा या एकदम से कट आउट हो जाएगा, यानी कि खत्म हो जाएगा। इसको बोलते हैं, इस कंडीशन को बोलते हैं El Nino कंडीशन। बात क्लियर हो गई क्या चीज है? तो El Nino कंडीशन में क्या-क्या चीजें हुई हैं? यहां पर जो ट्रेड विंड्स हैं, ये ट्रेड विंड अल्टीमेटली वीक पड़ गई हैं। वीक पड़ने के बाद में जो काउंटर इक्वेटोरियल करंट है ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है, या फिर बोल सकते हैं कि this is kind of repulsion यहां पर ये शो कर रही है। इसके अलावा जो अपवेलिंग की कंडीशन है, ये अपवेलिंग की कंडीशन भी यहां पर स्लो डाउन हो गई है। स्लो डाउन बोलिए या फिर वीक बोल दीजिए, जो भी बोलना है वो बोल दीजिए। और अल्टीमेटली यहां पर अगर हम मानसून के इंपैक्ट को देखते हैं तो मानसून यहां पर हमारी कमजोर पड़ जाएगी, वीक पड़ जाएगी, और इसलिए इंडिया में सूखा यानी कि ड्रॉट कंडीशन देखने को मिलेगी।
ये हो गया El Nino. El Nino के बाद में नेक्स्ट जो आती है कंडीशन वो आती है La- Nina की कंडीशन। अब La- Nina की कंडीशन को समझने के लिए अगेन फटाफट जरा एक मैप बना लेते हैं। ये हमारा हो गया प्यारा भारत, दूसरे साइड में यहाँ पर हो गई हमारी मस्करीन, फिर इधर में हो गया आपका ऑस्ट्रेलिया, फिर इधर में हो गई आपकी जो साउथ अमेरिका है, यह हमारा साउथ अमेरिका हो गया इस तरीके से। नॉर्मल कंडीशन में यहाँ पर लो प्रेशर बना हुआ है, यहाँ पर अपवेलिंग के कारण से हाई प्रेशर बना हुआ है, this is high pressure, ठीक है। एक बार जरा इसको ठीक से मैं इरेज करके लिख दे रहा हूँ। ये हमारी हाई प्रेशर बनी हुई है, सो this is, यहाँ पर ये हाई प्रेशर बनी हुई है। और इंडिया में तो खैर लो प्रेशर बना है, ये तो कोई दिक्कत ही नहीं है। यहाँ पर भी अगेन हाई प्रेशर बना हुआ है। तो इस हाई प्रेशर के कारण से जो हवा है वो हवा इस साइड में तो जा ही रही है, ये तो कोई दिक्कत ही नहीं है, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेन जो चीज़ है वो ऑस्ट्रेलिया और साउथ अमेरिका के इंपैक्ट को ही देखना है। अब हम लोगों ने अभी तक ये देखा कि यहाँ पर जो ट्रेड विंड्स हैं, ये trade wind important role play कर रहे हैं और इस ट्रेड विंड के कारण से अल्टीमेटली जो हमारा पानी है, यानी कि जो हमारा यहाँ से पानी है वो इस साइड में आ रहा है। अब एक तरफ हम लोगों ने देख लिया कि जो ट्रेड विंड्स है वो वीक पड़ जा रही हैं। अब अगर ट्रेड विंड वीक पड़ने की जगह पर, अगर ये ट्रेड विंड वीक पड़ने की जगह पर अगर मान लेते हैं बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गई, तो अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगी तो अपवेलिंग भी उतना ही ज़्यादा स्ट्रांग तरीके से होने लगेगी, यानी कि ये और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा, पानी बहुत ज़्यादा, ये पानी बहुत ज़्यादा इधर आएगा, उतना ही ज़्यादा अपवेलिंग के थ्रू यहाँ पर पेरुवियन साइड में और ज़्यादा स्ट्रांग अपवेलिंग होगी, और ज़्यादा स्ट्रांग हाई प्रेशर बनेगा, ऑस्ट्रेलिया साइड में और ज़्यादा हाई लो प्रेशर बनेगा, यानी कि जो लो प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बनेगा। तो स्ट्रांग बनेगा तो हवा ऊपर उठनी शुरू हो जाएगी और अल्टीमेटली क्लाउड फॉर्मेशन, और फिर वही चीज़ यहाँ पर हवा का सब्सिडेंस देखने को मिलेगा, इस तरीके से साइकिल हो जाएगी। अब ये जो एक विंड है वो चली जाएगी हाई प्रेशर की ओर में, इस तरीके से साइकिल बन जाएगी और ये काफ़ी स्ट्रांग विंड आएगी, ये काफ़ी स्ट्रांग साइकिल बनी हुई है, नॉर्मल से काफ़ी स्ट्रांग बनी है, यानी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग विंड और इंडिया के साइड में जाएगी, यानी कि जो इंडिया में जो मानसून होने वाली है ये बहुत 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 ज़्यादा होगी। हाई रेनफॉल कंडीशन हमें देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर स्ट्रांग विंड्स रिसीव हो रही हैं। इस कंडीशन को बोलते हैं La- Nina कंडीशन। तो La- Nina कंडीशन में अगर बात किया जाए तो यहाँ पर मानसून पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, ये बहुत ज़्यादा हाई रहेगी, हाई रेनफॉल कंडीशन हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। क्लियर? अब एक चीज होती है जिसे हम लोग बोलते हैं मोडोकी। मोडोकी आप सिंपल समझिए इन बिटवीन या फिर मिडिल समझिए, मिडिल समझिए। अब मिडिल का मतलब क्या है? मिडिल का मतलब अगेन फिर से आ जाते हैं जरा मैप पे, ये हमारी हो गई इंडिया, यहाँ पर हो गया ये हमारा मस्करीन आइलैंड, ये हो गई यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के साथ साथ यहाँ पर हो गया आपका जो साउथ अमेरिका है, this is South America.
नॉर्मल कंडीशन में हम लोगों ने देखा कि यहाँ पर, अच्छा El Nino कंडीशन को ही लेकर के देख लेते हैं, अब तक तो सारी बातें क्लियर हो ही गई होंगी। El Nino कंडीशन में हम लोगों ने देखा कि यहाँ पर अपवेलिंग बंद हो गई है, क्योंकि जो हवा, जो पानी इस साइड में आ रहा था वो कमजोर पड़ गया था, ये कमजोर पड़ गया था और इस कारण से जो अपवेलिंग है ये अपवेलिंग भी अपना कमजोर पड़ जाएगा और इस कारण से यहाँ पर बन जाएगी हाई प्रेशर की जगह पर लो प्रेशर, लो प्रेशर बन जाएगा। ऑस्ट्रेलिया साइड में देखेंगे लो प्रेशर बनना चाहिए था, लेकिन लो प्रेशर ना बन करके यहाँ पर हाई प्रेशर बनेगा और अल्टीमेटली ये दोनों तो हाई प्रेशर और ये लो प्रेशर पे है ही, हवा इस तरीके से यहाँ पर जा ही रही है, अपना कोई दिक्कत नहीं है। मोडोकी में क्या होता है कि ये जो लो प्रेशर यहाँ पर बना हुआ है, ये लो प्रेशर शिफ्ट होकर के in between of the Pacific आ जाता है। बीच में ये पैसिफिक ओशियन है, पैसिफिक ओशियन, ये पैसिफिक ओशियन का वेस्टर्न साइड हो गया और ये पैसिफिक साइड का ईस्टर्न साइड हो गया। तो पैसिफिक यहां पर बीच में कहीं लो प्रेशर बन जाता है और इस साइड में लो प्रेशर है लेकिन वो अब रिलेटिवली थोड़ा सा हाई हो गया, यानी कि अगर इस लो प्रेशर के कंपैरिजन में देखें तो ये बन जाता है हाई प्रेशर। तो अगर यह हाई प्रेशर है, ये लो प्रेशर है, अब यहां से विंड ऊपर उठनी शुरू होगी। पेन बदल देता हूं मैं ताकि क्लियरली विजिबल हो। यहां पर यह लो प्रेशर होने के कारण से अब ये बीच में कहीं पर हवा उठेगी और यहां पर क्लाउड बनेंगे और जो बारिश होगी वो पैसिफिक ओशियन में कहीं बीच बीच में हो रही होगी। अब ये दोनों साइड में हवा इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होगी, यहां पर गिर रही होगी, साथ ही साथ में यहां पर जो हाई प्रेशर है यहां पर भी गिर रही होगी और इस तरीके से साइकिल कंप्लीट हो रही होगी। ये साइकिल कंप्लीट हो रही है, यानी वॉकर साइकिल कह सकते हैं थोड़ा सा शिफ्ट हो गया है, साउथ अमेरिका से शिफ्ट होकर के ये पैसिफिक के बिटवीन में आ गया है। अब चूंकि सारी हवा इधर गिर गई है तो इस साइड में हवा आने का कोई चांस ही नहीं है, तो चांस नहीं है या फिर बहुत ही कमजोर वीक यहां पर विंड की एक मतलब कह सकते हैं कि एक शाखा आ जाएगी, और अगर कमजोर आ रही है यानी बहुत ही कम यहां पर भी जाएगी, यानी यहां पर जो मानसून कंडीशन है वो फिर से क्या होगी, कमजोर पड़ जाएगी, फिर से कमजोर पड़ जाएगी। तो यहां पर हुआ क्या है अगर हम देखें तो यहां पर हुआ यह है कि जो लो प्रेशर, लो प्रेशर जो पेरुवियन कोस्ट पर डेवलप हो रहा था वो शिफ्ट करके, शिफ्ट करके मिडिल ऑफ पैसिफिक में चला गया है, मिडिल ऑफ पैसिफिक में चला गया है, जिसके कारण से अब जो यहां पर मानसून इंडिया में आ रही थी वो मानसून वीक पड़ गई है। लेकिन अगर हम कंपैरिजन करें, ये कंपैरिजन नॉर्मल के केस में अगर बात करें तो नॉर्मल के केस में थोड़ा सा कम रहेगी मोडोकी से और उससे भी ज़्यादा कम रहेगी El Nino ईयर से। This is El Nino year, यानी El Nino ईयर से थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा लेकिन वही नॉर्मल ईयर से रिलेटिवली थोड़ा कम रहेगा। ये हो गया मोडोकी का केस, ठीक है। La- Nina में भी सेम वही केस आ जाएगा। La- Nina में भी अगर बात किया जाए तो यहां पर क्विकली एक मैप ड्रॉ कर लेते हैं। ये हमारा हो गया अगेन हमारा इंडिया, ये हो गया हमारा यहाँ पर मस्करीन आइलैंड, ये हो गया यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया, ये हो गया यहाँ पर पैस जो आ, साउथ अमेरिका हो गया, और ये हो गई पैसिफिक की मिडिल।
ठीक, नॉर्मल कंडीशंस में अगर बात किया जाए तो नॉर्मल कंडीशन में हम लोगों ने देखा ये था लो प्रेशर, ठीक, ये हो गया हाई प्रेशर, ये हो गया आपका लो प्रेशर, और यहाँ पर हवा इस तरीके से चल रही है, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। सारी कहानी जो टिक रही थी वो यहाँ पर टिक रही थी, ये हाई प्रेशर है। अब चूंकि La- Nina कंडीशन चल रही है, यानी जो ट्रेड विंड्स हैं ये ट्रेड विंड्स काफी ज्यादा स्ट्रांग है, जो अपवेलिंग होगी वो उतनी ही ज्यादा स्ट्रांग हो रही होगी, यानी ये भी काफी ज्यादा स्ट्रांग हो रही होगी, यानी कि जो हवाएं हैं वो बहुत ज्यादा तेजी से पानी जो होता है इस साइड में आ रहा है, पानी आ रहा है लो प्रेशर के कारण से यहाँ पर और ज्यादा तेजी से ऊपर उठेगी, ये बन गया आपका क्लाउड, इस तरीके से यहाँ पर हाई प्रेशर पे गिर जा रहा है और इस तरीके से चीजें हो रही हैं। मोडोकी के केस में मैंने क्या बोला, मोडोकी के केस में यहाँ पर चीजें जो होती है मिडिल में चली जाती हैं, बीच में चली जाती हैं। तो अब यहाँ पर हमें जो शिफ्ट देखने को मिलेगा, ये जो हाई प्रेशर है वो शिफ्ट होकर के यहाँ कहीं बीच में आ गया है, और अगर ये बीच में आ गया है तो ऑब्वियस सी बात है ये रिलेटिवली यहाँ पर अब लो प्रेशर हो जाएगा। तो लो प्रेशर यहाँ पर उठा, पानी उठा, लेकिन ये गिर गया इस लो प्रेशर, हाई प्रेशर पर, इस हाई प्रेशर पे, और लो प्रेशर से फिर से हवा उठेगी और इस हाई प्रेशर पे गिरेगी और इस तरीके से यहाँ पर साइकिल हो जाएगा। तो चूंकि यहाँ से तो हवा उठ ही रही है तो एक विंग इधर गई, दूसरी विंग चली जाएगी इस मस्करीन पे, लेकिन उतनी नहीं आएगी जो नॉर्मल La- Nina कंडीशन में आनी चाहिए थी, क्योंकि ये डिवाइड हो गया है, ये उतना ज्यादा स्ट्रांग अब नहीं बन पा रहा है, स्ट्रांग सेल यहां पर ये नहीं बन पा रहा है। तो अगर हम लोग देखें तो यहां पर कंडीशंस तो बन रही है नॉर्मल कंडीशन से, यहां पर अगर बात करें तो ये हो गई नॉर्मल कंडीशन। नॉर्मल कंडीशन से जो मोडोकी कंडीशन है यहां पर बारिश तो ज्यादा होगी ही होगी, लेकिन La- Nina ईयर से कम होगी, La- Nina ईयर से कम होगी। ये हो गया मोडोकी और ये वाला केस हो गया। बात समझ में आई? तो मानसून के लिए this is positive, going to be good rainfall, लेकिन रिलेटिवली लेस रहेगी as compare to La Nina. Next concept is related with Madden Julien oscillation. Madden Julien जो ऑसिलेशन है ये एक ग्लोबल फिनोमिना है। This is global phenomena. What is this global phenomena? Global phenomena का मतलब ये हो गया कि मान लेते हैं कि ये हमारी अर्थ है, इस अर्थ पर बीच में ये हमारी जो Madden Julien Oscillation है वो इस तरीके से चलती रहती है, घूमती रहती है, कोई दिक्कत नहीं है, मतलब इसके चारों ओर में इस तरीके से ये घूमती रहती है। अब देखिए इसमें देखेंगे तो एक हमारा क्रेस्ट है और एक हमारा ट्रफ है। नीचे के साइड में जब यह आता है, जब ये नीचे के साइड में रहता है तो यहां पर बनती है high pressure. This is high pressure, short form में लिख देते हैं, ज़्यादा बेटर तरीके से दिखता है। फिर यहां पर यह बन जाती है हाई प्रेशर, ठीक है, this is high pressure. और ऊपर साइड में जो रहता है ये लो प्रेशर रहता है, this is low pressure. अब ये जो होती है वो थर्टी टू सिक्सटी डेज में आगे बढ़ जाती है, मतलब इसका टाइम जो होता है तीस से साठ दिन का होता है किसी एक पर्टिकुलर जोन में।
अब जरा देखिएगा, ये आ गया हमारा इंडिया, ठीक, ये आ गया हमारा इंडिया। अब इंडिया में जैसे ही ये Madden Julien Oscillation आएगी, ठीक है, जैसे ही ये Madden Julien Oscillation आएगी, यहां पर कंडीशन कुछ इस तरीके से बनी। इंडिया में ऑलरेडी लो प्रेशर पहले से बना हुआ था, ये लो प्रेशर और ज्यादा डेवलप कर दे रहा है Madden Julien. देखिए ना, ऊपर वाला जो होता है लो प्रेशर है, यहां पर हाई प्रेशर है। तो जैसे ही Madden Julien Oscillation इंडिया के ऊपर से होकर के गुजरेगा, इंडिया के ऊपर से नहीं, एक्चुअल में बोलते हैं कि यहां पर है इंडियन ओशियन, इस इंडियन ओशियन से जैसे ही ऊपर से होकर के गुजरेगा, क्या यहां पर बोल सकते हैं कि लो प्रेशर इंडिया पे ज्यादा डेवलप हुआ? ज्यादा डेवलप हुआ तो हवा भी उतनी ज्यादा आएगी और उतनी ही ज्यादा आपकी मानसून होगी। तो Madden Julien oscillation is good for monsoon in India, ये पॉजिटिव फिनोमिना आप बोल सकते हैं यहां पर। लेकिन ये ज्यादा दिनों तक नहीं टिकेगा। कब तक टिकेगा? ये maximum to maximum three to sixty days जितना भी है उतने में ये टिकेगा। तो एक बात तो समझ में आ जाती है कि मानसून का जो टाइम पीरियड होता है वो तो करीब करीब चार मंथ का होता है इंडिया में। तो एक बात तो श्योर हो जाती है कि Madden Julien oscillation more than once आएगा, more than once depending on the cycle, तीस दिनों का है या साठ दिनों का है। अगर तीस दिनों का है तो हमारे लिए काफी अच्छा होगा। क्यों अच्छा होगा? क्योंकि ज्यादा बार संभावना है Madden Julien Oscillation की इंडियन ओशियन के ऊपर में आने की। और अगर वो सिक्सटी डे का चल रहा होगा तो यहां पर ये कंडीशन not good है। Not good क्यों? क्योंकि लेस पॉसिबिलिटी है, यहां पर लेस पॉसिबिलिटी है कि इंडियन ओशियन के ऊपर में ये वापस से फिर से आ पाएगा। क्लियर? तो ये मेन चीज है Madden Julien Oscillation की, which is a global phenomena. जिस भी ओशियन के ऊपर में पहुंचेगा वहां पर क्रेस्ट और जो ट्रफ है उसके बेसिस पर हाई प्रेशर लो प्रेशर बनेगा एंड अकॉर्डिंगली वहां पर ज्यादा रेनफॉल की कंडीशन बनेगी, मानसून की कंडीशन बनेगी। नेक्स्ट आती है Indian Ocean dipole. Indian Ocean dipole में अगेन यहां पर कंडीशंस बहुत ही सिंपल सी बात है। यह हमारा इंडिया है, एक तरफ आपको पता है कि this is Arabian ocean, यह हमारा अरेबियन ओशियन है। दूसरे तरफ यहां पर आ गई Bay of Bengal, this is Bay of Bengal. Indian Ocean dipole अगर मान लेते हैं कि अरेबियन साइड में, मान लेते हैं कि जो अरेबियन साइड है यहां पर लो प्रेशर क्रिएट किया, यानी कि यहां का जो टेम्परेचर है वो काफी ज्यादा हो गया है, this is high temperature यहां पर हो गया है। और मान लेते हैं कि बे ऑफ बंगाल यहां पर मान लेते हैं कि हाई प्रेशर बना हुआ है, यानी कि टेम्परेचर रिलेटिवली कम है। This is good, क्यों? क्योंकि यहां पर मस्करीन है, मस्करीन हाई प्रेशर पे बना हुआ है और ये जितना ज्यादा लो प्रेशर हमें अरेबियन पे मिलेगा उतना ज्यादा ही फेवरेबल कंडीशन बनेगी हमारे आगे बढ़ने की। ठीक है, तो यानी कि अगर अरेबियन, जो अरेबियन ओरेबियन ओशियन है, अगर ये निगेटिव है, ये पॉजिटिव है, यानी कि ओवरऑल अगर हम बात करें Indian Ocean Dipole, अगर मान लेते हैं कि जो Indian Ocean Dipole है अगर ये पॉजिटिव है, पॉजिटिव का मतलब यही होता है कि जहां पर आपका वेस्ट माइनस ईस्ट, आप इस तरीके से समझिए, ठीक है। तो वेस्ट अगर मान लेते हैं कि वेस्ट वाला लो प्रेशर पे है, राइट वाला यानी कि जो बे ऑफ बंगाल है अगर मान लेते हैं कि वो हाई प्रेशर पे है, तो ये Indian Ocean dipole, positive Indian dipole, positive Indian Ocean dipole बोला जाता है।
अगर यह है तो this is good for monsoon, monsoon के लिए काफी अच्छा है। वही अगर मान लेते हैं कंडीशन उल्टी हो गई, यानी कि कंडीशन मान लेते हैं कि निगेटिव हो गया है, यानी कि ये जो हाई प्रेशर है बे ऑफ बंगाल पे वो लो प्रेशर में बदल गया है, और जो अरेबियन ओशन पे ये लो प्रेशर है ये हाई प्रेशर पे बदल गया है, तो ये बन गया है जहां पर हाई प्रेशर के कारण से ये विंड उतना ज़्यादा अट्रैक्ट नहीं करेगा और इस वजह से मानसून यहाँ पर वीक पड़ जाएगा, मानसून यहाँ पर वीक पड़ जाएगा। क्लियर? तो ये चीज़ है जो Indian Ocean Dipole के बारे में हम लोगों ने चीज़ों को समझा। अब यहाँ पर कुछ फन फैक्ट्स हैं। फन फैक्ट्स का मतलब ये, चलिए आइए ऊपर से ही देखना शुरू कर देते हैं। ये El Nino है। El Nino में एक बात समझ में आ गई थी यहाँ पर कि जो ये ट्रेड विंड्स हैं, आ, ये ट्रेड विंड्स वीक पड़ रहे थे, ठीक है, वीक पड़ रहे थे। तो <clears throat> El Nino के कारण से ऐसा कहा जाता है कि जो ऑसिलेशन है, यानी कि जो अर्थ की रोटेशन है, अर्थ की रोटेशन वीक पड़ते आती है, weakening in earth rotation, अर्थ का जो रोटेशन है वो कमजोर पड़ जाता है। साथ ही साथ में जो कोरियोलिस फोर्स होती है ये भी कमजोर पड़ जाती है, this is कमजोर पड़ जाती है। अब रोटेशन आपकी कम कम हो गई है, इसका मतलब धीरे धीरे सन के चारों ओर में चक्कर लगाएगा और इस वजह से जो डे की लेंथ होती है वो बढ़ जाती है। ये एक छोटा सा फन फैक्ट था जो आपको पता होना चाहिए। एक दो छोटी मोटी और भी चीज़ें हैं, जैसे कि triple dip, this is triple dip एक चीज़ होती है। अगर मान लेते हैं तीन बार कॉन्जिक्यूटिव, तीन बार कॉन्जिक्यूटिव La- Nina अगर ईयर हो जाता है तो उसको हम लोग बोलते हैं कि दिस इज ट्रिपल डिप, तो इसको बोलते हैं ट्रिपल डिप कंडीशन। एक और चीज़ ध्यान रखिए, La- Nina कंडीशन अगर मान लेते हैं कि इंडिया में हो रही है, La- Nina कंडीशन अगर इंडिया में हो रही है तो काफ़ी ज़्यादा चांस होता है कि जो यूएसए साइड है, यानी अटलांटिक का जो नॉर्थ अटलांटिक वाला पार्ट है, इस नॉर्थ अटलांटिक वाले पार्ट में काफ़ी ज़्यादा चांस होते हैं कि यहाँ पर हाई हरिकेन्स बनेंगे। हरिकेन्स जो होते हैं यहाँ पर संभावना काफ़ी ज़्यादा होती है बनने की।